खबर Samay Jagat में आपका स्वागत है। मैं हर्षिता जौहरी। आई नजर डालते हैं देश प्रदेश से जुड़ी तमाम खबरों पर। मंगलवार को खाक चौक स्थित परिसर में जिला प्रशासन द्वारा बृहद स्तर पर दिव्यांग युवक युवतियों का परिचय सम्मेलन आयोजित किया गया। यह आयोजन सामाजिक न्याय एवं निःशक्त जन कल्याण विभाग, नगर पालिका निगम उज्जैन, जनपद पंचायत उज्जैन और घटिया के संयुक्त तत्वाधान में किया गया। इसमें सुबह से ही सभी धर्मों के दिव्यांग युवक युवतियाँ अपने माता पिता सहित पंजीयन के लिए आए और स्थानीय समाजसेवी संस्थाओं द्वारा मंच के माध्यम से उनका परिचय करवाया गया। परिचय सम्मेलन में विधायक श्री रामलाल मालवीय, सीईओ जिला पंचायत नीलेश पारिख, अपर कलेक्टर क्षितिज सिंघल, जिला पंचायत अध्यक्ष करुण कुमारिया, सेवाधाम आश्रम के संचालक सुधीर भाई गोयल, समाज सेवी केशर सिंह पटेल, राजू पटेल, संतोष परमार, संयुक्त संचालक सामाजिक न्याय सीएल पंथारी, जिला महिला सशक्तिकरण अधिकारी साबिर अहमद सिद्दीकी आनंदक और समाजसेवी नासिर बेलीम, अन्य संबंधित विभागों के अधिकारी गण, समाजसेवी संस्थाएँ और गणमान्य नागरिक मौजूद थे। उल्लेखनीय है कि इस परिचय सम्मेलन में उज्जैन शहर, उज्जैन जनपद और घटिया जनपद के आसपास से लगभग 200 आवेदन आए, जिनमें से 50 से अधिक जोड़े बन चुके हैं। दिव्यांगजनों के जोड़ों की काउंसलिंग के पश्चात फरवरी माह में सामूहिक विवाह और निकाह कार्यक्रम जिला प्रशासन द्वारा आयोजित किया जाएगा। कार्यक्रम का संचालन कर रहे समाजसेवी और सेवाधाम आश्रम के संचालक सुधीर भाई गोयल ने जानकारी दी कि इस सम्मेलन में सेवाधाम आश्रम के 20 जोड़े सहित 50 से अधिक जोड़े अब तक बन चुके हैं। इनमें पाँच से अधिक मुस्लिम जोड़े और उतने ही सामान्य और दिव्यांग के जोड़े बन चुके हैं। इन जोड़ों में मूक बधिर और बहु दिव्यांग शामिल हैं। यह अत्यंत हर्ष का विषय है कि सामान्य युवक युवतियाँ भी दिव्यांग युवक युवतियों से विवाह करने के इच्छुक हैं। कई लोगों ने मंच पर आकर अपनी इच्छा जाहिर की है। जोड़ों की निरंतर काउंसलिंग की जा रही है और उनके परिवारजनों से सतत संपर्क किया जा रहा है। दताना निवासी 28 वर्षीय पैर से दिव्यांग लाखन ने आजमपुर निवासी मूक बधिर संतोष बाई को अपने जीवन साथी के रूप में पसंद किया। उनके परिवारजनों ने आपस में बातचीत कर दोनों को शुभकामनाएँ दी। लाखन ने कहा कि इस प्रकार के परिचय सम्मेलन से दिव्यांगजनों को भी अपने जीवन साथी को चुनने में बहुत सहायता मिलती है। ऐसे सम्मेलन हम सभी के लिए आशा की किरण साबित हुए हैं। लाखन ने कहा कि वे पहली बार परिचय सम्मेलन में आए, यहाँ उनकी मुलाकात संतोष बाई से हुई। दोनों ने एक दूसरे को पसंद किया। लाखन ने अपने माता पिता से कहा कि उन्हें संतोष बाई पसंद है और फिर दोनों के माता पिता मिले। जिला प्रशासन के अधिकारियों द्वारा उनकी काउंसलिंग की गई और विवाह के लिए सहमत किया गया। उज्जैन के पास दताना में रहने वाले जितेंद्र खेती बाड़ी करते हैं। वे मूक बधिर हैं। परिचय सम्मेलन में उनकी मुलाकात लाखा खेड़ा निवासी प्रियंका पिता उमरावत सिंह से हुई। दोनों के माता पिता ने आपसी बातचीत से आगे विवाह के संबंध में निर्णय हेतु काउंसलिंग की।
नीमच से आए अर्जुन सिंह पिता राम सिंह ने बताया कि समाचार पत्रों के माध्यम से उन्हें दिव्यांगजनों के परिचय सम्मेलन की जानकारी प्राप्त हुई थी। वे अपनी बहन के लिए यहाँ सुयोग्य वर चयन करने के लिए आए हैं। शासन की ओर से यहाँ बहुत अच्छी व्यवस्थाएँ की गई हैं। आगर मालवा निवासी कमलेश मित्तल जो कि मूक बधिर हैं, अपने पिता और बड़े भाई के साथ परिचय सम्मेलन में आए थे। यहाँ उन्हें सेवाधाम आश्रम की मूक बधिर प्रिया पसंद आई और अब काउंसलिंग के माध्यम से उनके रिश्ते की बात आगे बढ़ाई जाएगी। शहर की ही बहादुरगंज में रहने वाली 22 वर्षीय प्रदीप सामान्य हैं। उन्होंने पैर से दिव्यांग संगीता से विवाह करने की इच्छा जाहिर की है, जिस पर अभी समाज सेवियों और अधिकारियों द्वारा उनकी मंशा का सम्मान किया गया और उन्हें प्रोत्साहित किया गया। प्रदीप के माता पिता भी संगीता से विवाह करने के इच्छुक हैं। इनकी काउंसलिंग भी आगे की जाएगी। इसी प्रकार मक्सी के रामलाल ने भी पैरों से दिव्यांग नेहा हिरवे और अपने जीवन साथी के रूप में पसंद किया। उज्जैन ज़िले के निवासी पेशे से मिस्त्री जितेंद्र ने भी सीताराम आश्रम की मूक बधिर दिव्यांग रचना से विवाह करने की इच्छा ज़ाहिर की। काउंसिल द्वारा दोनों को जोड़ा बन चुका है। उक्त परिचय सम्मेलन में लगभग सभी धर्मों के दिव्यांग युवक युवतियों ने भाग लिया और अपने योग्य जीवन साथी की तलाश की। इस परिचय सम्मेलन में आए दिव्यांगजन और उनके माता पिता तथा परिजनों का उत्साह देखते ही बनता था। प्रशासन की ओर से दिव्यांगजनों के भोजन और शुद्ध पेयजल की व्यवस्था भी की गई थी।
ये नगर निगम उज्जैन जनपद पंचायत गढ़िया और जनपद पंचायत उज्जैन के दिव्यांग लोगों का विवाह योग्य जो युवक युवती है, उनके लिए ये परिचय सम्मेलन आयोजित किया गया है। अभी तक 140 पुरुष और 35 महिलाएँ रजिस्टर्ड हो चुकी है। अब इसमें से ये आपसी सहमति से जितनी जोड़े बनते हैं, उनके फिर आगे शादी के बारे में ये लोग तय करेंगे कैसे करना है, उनके परिवार वाले तय करेंगे। ठीक है।
खबर Samay Jagat के लिए उज्जैन से मयंक गुर्जर की रिपोर्ट।
पर Samay Jagat, एक संदेश पूरा देश।